Good morning students, welcome to Amrit Senior Secondary School, class 10th mathematics chapter number 5 arithmetic progression. आज हम बच्चे इसका कर रहे हैं पार्ट नंबर 10 जो कि इसका लास्ट पार्ट है। उसमें हम अपनी exercise 5.3 के सम नंबर 10 से शुरू कर रहे हैं। बच्चे 10 नंबर सम की स्टेटमेंट पहले क्या है, show that a1 a2 an form an AP where an is defined as below. तो मेरे को इस सम के दो पार्ट दिए हुए हैं जिसमें an किसके इक्वल है ये वैल्यूज दी हुई हैं। उन्होंने बोला है कि इसको ए यहाँ से a1 a2 a3 ऐसे वैल्यूज़ निकालो और शो करो कि ये एक AP बन रही है। और AP show करने के बाद हमने इसकी 15 टर्म्स का सम पता करना है, मतलब मेरे को S15 पता करना है। मैं इसका सेकंड पार्ट ले रही हूँ। मैंने यहाँ स्टेटमेंट लिख ली an equal to 9 minus 5n। अब मेरे को जब a1 a2 a3 निकालना है तो जहाँ पे n लगा है मेरे को वहाँ 1 2 3 वैल्यूज फिल कर देनी। अगर मैंने a1 निकालना है तो 9 माइनस 5, n की जगह पे आ गया 1, तो क्या हो गया 9, 5 इंटू 1 5, 9 में से 5 के 4। ऐसे ही a2 9 minus 5 into 2 9 minus 10 equal to minus 1। ऐसे ही a3 equal to 9 minus 5 into 3 क्या आ गया 9 माइनस 15 इक्वल टू माइनस 6। तो बच्चे अब d की वैल्यू, क्योंकि मुझे शो करना है कि ये AP बन रही है, d की value a2 minus a1 minus 1, a2 की वैल्यू क्या है मेरे पास माइनस 1 और a1 की वैल्यू क्या है मेरे पास 4। तो बीच में माइनस का साइन फॉर्मूले का आ गया, तो minus minus plus minus 1 minus 4 minus 5। ऐसे ही a3 minus a2, a3 की वैल्यू माइनस 6, फॉर्मूले का साइन माइनस का, और a2 की वैल्यू क्या है मेरे पास माइनस 1, माइनस माइनस प्लस हो गया, minus 6 plus 1 equal to minus 5। तो अब यहाँ से मैं अगर मैं d देखूँ तो दोनों बार d जो है मेरा इक्वल टू माइनस 5 आ गया, तो d is same therefore series is AP। ये तो मैंने शो कर दिया कि सीरीज AP बन रही है। तो अब उसने उसके बाद बोला है also find the sum of the first 15 terms. First 15 terms मतलब मेरे को S15 find out करना है। उसके लिए पहले मैंने Sn का फॉर्मूला लिखा, Sn equal to n by 2 2a plus n minus 1 into d। तो मैंने S15 पता करना है। अब n की जगह पे क्या आ गया 15, यहाँ भी n की जगह पर 15 बाई 2, 2 इंटू a की वैल्यू मेरे पास 4 प्लस n की जगह पे 15 माइनस 1 इंटू d की वैल्यू मेरे पास क्या आई थी माइनस 5। तो यहाँ मैंने फिल कर दिया। अब यहाँ आ गया 15 बाई 2, 2 इंटू 4 8, यहाँ 15 में से 1 को माइनस करूंगी 14, 14 into minus 5 equal to minus 70। अब plus minus minus 15 by 2 8 minus 70, 70 में से 8 को माइनस करेंगे तो बड़े नंबर का साइन है माइनस का, तो यहाँ क्या आ जाएगा माइनस 62, 2 और 62 की कटिंग होगी, क्या आ गया 31। 31 को 15 के साथ मल्टीप्लाई करा तो 465 और साथ में माइनस का साइन है तो ये साथ में माइनस का साइन आ गया। बच्चे ये इस सम का आंसर है। अब बच्चे सम नंबर 11 हमने नहीं करना, वो छोड़ देना है। उसके बाद सम नंबर 12, 13 और 14 एक जैसे ही हैं। अब मैं सम नंबर 11 ले रही हूँ।
सॉरी सम नंबर 12। और इसके बाद के जो सम है, हमने सम नंबर 14 तक ही ये सम करने हैं। उसके बाद के जो सम है, इस बार के जो हमारा बोर्ड का सिलेबस है जो कम हुआ है, रिड्यूस हुआ है, उसमें आगे वाले जो पार्ट्स हैं वो कट हो गए हैं। तो हमने सम नंबर 12 करना है। तो find the sum of the first 40 positive integers divisible by a। अब मैंने स्टेटमेंट पढ़ दी है, find the sum of the first 40 positive integer divisible by 6, कि मुझे S40 निकालना है, पर कौन सी सीरीज है वो नंबर लेने फर्स्ट 40 कि अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट मेरे पास AP क्या आ रही है, मैंने फर्स्ट 40 वो नंबर लेने हैं जो 6 के टेबल पे डिविजिबल है। 6 के टेबल पे डिविजिबल नंबर पहला नंबर 6 ही आएगा, क्योंकि 6 को 6 से डिवाइड करेंगे तो 1 आता है। जैसे 6 का टेबल ही आप ले सकते हो, दूसरा नंबर 6 1 का 6 और 6 ही पहला नंबर जो आएगा 6 के टेबल पे डिविजिबल है। तो जैसे अगला नंबर है मेरे पास 12, 12 को 6 के साथ डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा 2। मतलब मेरे को नंबर लेनी है जो फर्स्ट 40, मतलब स्टार्टिंग से स्टार्ट करनी है, तो AP क्या बन गई 6 12 18 24 सोन 240 टर्म्स। ये जैसे मैंने इस exercise का सम नंबर फर्स्ट करवाया था, बिल्कुल उसके जैसे सम बन गया कि फर्स्ट नंबर है इस एपी का 6 और मुझे कितने नंबर्स का सम पता करना है, 40 टर्म्स का सम पता करना है। तो अब इसके अकॉर्डिंग अगर देखें ए की वैल्यू 6 और डी की value a2 minus a1 12 minus 6 equal to 6 आ गया। तो यहाँ से Sn का फॉर्मूला लगाएंगे, n by 2 2a plus n minus 1 into d। अब करना क्या है, आपको S40 निकालना है, तो n की जगह 40, यहाँ 40 by 2 2 into 6 plus 40 minus 1 into 6। ये बच्चे सारे समझो अगले भी हैं, इनको हमने ऐसे ही कैलकुलेट करना है। इसकी कटिंग हो जाएगी, यहाँ क्या आ गया मेरे पास 20, 6 को 2 के साथ करेंगे 12, प्लस यहाँ क्या आ जाएगा 39 इंटू 6। 39 को 6 के साथ मल्टीप्लाई कर लेते हैं 234, तो यहाँ आ गया 20 साथ में 12 इंटू 234। 234 में अगर 12 प्लस करेंगे तो क्या आ गया 6 4 246, 246 को 2 से मल्टीप्लाई कर लो 492 और साथ में 0 है, ये क्या आ गया इसका आंसर। बच्चे अगले जो दो पार्ट हैं वो भी हमने ऐसे ही सॉल्व करने हैं। उसकी स्टेटमेंट क्या है, find the sum of first 15 multiples of 8। 15 multi sum change हो गया, नंबर इसका चेंज हो गया 13।
अब उन्होंने बोला है, यहाँ बोला था कि फर्स्ट 14 नंबर्स डिविजिबल बाय 6, और अब इसमें उन्होंने बोला है फर्स्ट 15 मल्टीपल्स ऑफ 8। फर्स्ट 15 पहला 8 का मल्टीपल कौन सा है, 8 वंस का 8, 8 2 का 16, 8 3 का 24 और 2 15 टर्म्स। ये भी वैसे ही सम आ गया कि 15 टर्म्स तक मेरे को सम पता करना है, मतलब मेरे को S15 पता करना है। अब इसके अकॉर्डिंग 8a, a कितना आ गया 8 और d कितना आ जाएगा a2 minus a1, 16 minus 8 equal to 8। बच्चे अब आपने सेम फॉर्मूला लगाना है और n by 2 2a plus n minus 1 into d। तो अब ये सम आपने खुद से कंप्लीट करना है। n की जगह यहाँ 15 बाई 2, 2a, a की वैल्यू क्या है 8। जैसे डिविजिबल और मल्टीपल आता है उसमें डिविजिबल बाय 6 लिखा था और फर्स्ट 40 पॉजिटिव मल्टीपल डिविजिबल नंबर लिखे थे, तो आपने 6 का टेबल ही शुरू कर देना। यहाँ जैसे 15 मल्टीपल्स ऑफ 8 लिखा है तो आपने फर्स्ट जहाँ वर्ड है तो आपने स्टार्टिंग से 8 वंस का 8, 8 का टेबल लिख देना है। 2 15 टर्म्स मतलब 15 उसका लास्ट टर्म नहीं है कि मेरे को लास्ट वाला नंबर वो होगा जो 8 को 15 से मल्टीप्लाई करके आएगा, पर मेरे को वो भी यहाँ करने की ज़रूरत नहीं है। आप सीधा यहाँ S15 निकालो, उसके लिए Sn का ये वाला फॉर्मूला लगाओ और A और N की और D की वैल्यू फिल कर दोगे तो इसका आंसर निकल जाएगा। बच्चे अब इस exercise का लास्ट टर्म जैसे कि मैंने पहले बताया, उसके नेक्स्ट जो सम है, इस बार जो हमारा सिलेबस रिड्यूस हुआ है उसके अकॉर्डिंग अगले वाले जो 14 सम से ऑनवर्ड सम्स हैं वो कट गए हैं। तो अब सम नंबर 14 इसका लास्ट, उसके अकॉर्डिंग भी मैं आपको एपी बताऊंगी कैसे बननी है। अब लास्ट सम में मेरे पास स्टेटमेंट है, find the sum of the odd numbers between 0 and 50। मतलब मुझे सम पता करना है वो वाले ऑड नंबर्स का जो 0 और 50 के बीच में आते हैं। अगर इस सम को सॉल्व करेंगे तो अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट क्या बन रहा है, अब 0 और 50 के बीच के मैंने ऑड नंबर लेने। ऑड नंबर वो होते हैं जो 2 के टेबल पे डिविजिबल नहीं होते। जैसे 0 और 50 के बीच में लेने कि 0 से बड़े और 50 से मैंने छोटे लेने, तो स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग फर्स्ट नंबर क्या बनेगा 1 3 5 और लास्ट नंबर मेरे पास क्या बनेगा 49। यहाँ मैंने टर्म्स नहीं लिखा, पिछले दो थे तो उसमें लिखा था अप टू 40 टर्म्स, मतलब उसने उसमें बोला था 6 6 से डिविजिबल फर्स्ट 40 नंबर्स जो है उनका सम पता करो। अगले सम में उन्होंने बोला था 8 के पहले 15 मल्टीपल्स का सम पता करो, पर इसमें उसने बोला है 0 और 50 के बीच में जो ऑड नंबर्स आते हैं उनका सम पता करो। उनकी काउंटिंग कितनी है अभी मुझे ये नहीं पता, मतलब वो नंबर कितने हैं, क्योंकि दोनों अगर मैं फॉर्मूले लगाती हूँ तो उनमें एन की वैल्यू लगानी पड़ेगी। पिछले दो सम में मेरे पास एन की वैल्यू थी, इस सम में मेरे पास एन की वैल्यू नहीं है और उसकी जगह पे मेरे पास ये ए एन है। तो यहाँ से पहले मैं एन की वैल्यू निकालूंगी, a n equal to 49। तो ए एन का फॉर्मूला क्या है, a plus n minus 1 into d, 49 equal to a की वैल्यू क्या है मेरे पास 1 और डी की वैल्यू क्या है 3 माइनस 1 इक्वल टू 2। तो यहाँ आ जाएगा 1 plus n minus 1 into 2, तो 49 में से 1 इधर ले आए, माइनस हो गया, equal to n minus 1 into 2, 48, 2 multiply है डिवाइड हो गया, तो कितना आ गया 24 इक्वल टू n minus 1। तो यहाँ 24 1 माइनस का था तो इस साइड आके प्लस हो गया, तो n equal to क्या आ गया 25। तो मतलब मुझे क्या करना है, S25 पता करना है कि 0 से लेके 50 के बीच में कितने ऑड नंबर्स आ रहे हैं, 25, मुझे उनका सम पता करना है। यहाँ मैं SN का formula n by 2 a plus l लगा रही हूँ, क्योंकि मेरे पास यहाँ लास्ट टर्म जो है वो 49 मेरे को पता है। तो यहाँ लिखूंगी S25 equal to 25 by 2, a कितना है 1 और l कितना है मेरे पास 49। तो यहाँ क्या आ गया 25 बाई 2, दोनों को प्लस करके आ गया 50, कटिंग हो गई 25, 25 को 25 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका सम क्या आ गया मेरे पास 625। बच्चे ये वाली जो exercise है हमने अब अपने एग्जाम के लिए यहाँ तक सॉल्व करनी है, बाकी का जो सिलेबस है वो रिड्यूस हो गया है। इसके साथ ही जो आपका चैप्टर नंबर 5 है वो कंप्लीट हो गया। ये सारा चैप्टर जो है अभी आपके एग्जाम भी आने वाले, उसके लिए आपने रिवाइज करके अपनी फेयर कॉपीज कंप्लीट करनी है। Thank you बच्चे।